आज हम देखेंगे एक बहुत ही आसान सा तरीका जिससे कि हम स्ट्रॉबेरीज को एक लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं बबीता और मेरी Healthically Kitchen में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ मैंने लगभग आधा किलो स्ट्रॉबेरीज ली हैं। ये ताज़ी स्ट्रॉबेरीज हैं और जो एकदम फर्म हैं, इनका अच्छा सा रेड कलर है और इन पर कोई कट भी नहीं है। हमें ध्यान ये रखना है कि स्ट्रॉबेरीज अच्छे से पकी तो हों पर वो ओवर राइप ना हो। ओवर राइप स्ट्रॉबेरीज जो होती हैं वो बहुत जल्दी मूशी हो जाती हैं, तो हमें फर्म स्ट्रॉबेरीज ही चूज करनी है। तो अब हम सबसे पहले जो इनका ऊपर का ग्रीन पार्ट है, ये जो पत्ते हैं ग्रीन कलर के, हम उसको निकाल देंगे। और जो हमारी स्ट्रॉबेरीज पे अगर कहीं आपको लगता है कि कोई हार्ड पार्ट है वो भी हम उसको निकाल देंगे। तो मैं एक एक करके सारे इनके पत्ते निकाल रही हूँ और चेक कर रही हूँ कि इस पर कोई हार्ड पार्ट तो नहीं है, और उनको भी कट करके अलग कर दूंगी। स्ट्रॉबेरी एक बहुत ही डिलीशियस और जूसी फ्रूट है, लेकिन हम इसको नॉर्मल टेम्परेचर पर बहुत ज़्यादा समय तक स्टोर करके नहीं रख सकते। तो मैं जो आज आपको तरीका बताऊंगी उससे आप बहुत आसानी से इसको एक लंबे समय तक स्टोर करके रख पाएंगे। तो अब मैंने सारी स्ट्रॉबेरीज के पत्ते अलग करके इनको एक प्लेट में इकट्ठा कर लिया है। अब हम एक बॉल में पानी लेंगे और उनमें इन स्ट्रॉबेरीज को डालकर अच्छे से धो लेंगे, ताकि अगर इन पर कोई मिट्टी लगी है तो वो इससे अलग हो जाए। ये हमें बहुत ही ध्यान से पानी में इसको धोना है ताकि हमारी स्ट्रॉबेरीज खराब ना हो। तो मैं इसको अच्छे से निचोड़ कर एक ट्रे में निकाल लेती हूँ और थोड़ी देर के लिए हम इसको साइड में रख देंगे। आप चाहें तो एक किचन टॉवल या पेपर टॉवल पर भी इनको सुखा सकते हैं। मैं इनको प्लेट में ही छोड़ रही हूँ थोड़ी देर के लिए। तो अब हम इनको पीसेस में कट कर लेंगे। आप चाहें तो पूरी होल स्ट्रॉबेरी को भी आप स्टोर करके रख सकते हैं। अगर हम उसको काट के रखेंगे तो ये easy हो जाएगा हमारे लिए कि हम इसको कहीं पर भी यूज़ करना चाहें तो वो easy रहेगा। चॉप की हुई स्ट्रॉबेरीज को आप केक बनाने में, मफिन बनाने में और ओट्स में डालने के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वो easy रहता है कि वो पहले से ही चॉप होती हैं और हम उनको डायरेक्टली उसमें ऐड कर सकते हैं। तो अभी ये मैंने सब चॉप कर लिया है, कुछ मैंने हाफ पीसेस में कर लिया है और अब इसको हम एक ट्रे में एक लेयर में अच्छे से स्प्रेड कर देंगे।
अब इन ट्रे को हम फ्रीज़र में 3 से 4 घंटे के लिए रख देंगे, जिससे कि इन पर जो भी मॉइस्चर कंटेंट है वो एक बार सेट हो जाए। ऐसा करने से जब हम स्टोर करके रखेंगे अपनी स्ट्रॉबेरीज तो वो आपस में चिपकेंगी नहीं। लगभग 4 घंटे हो गए हैं। अब हम अपनी ट्रेस बाहर निकाल लेते हैं। तो स्ट्रॉबेरीज अच्छे से हार्ड हो गई हैं। ये थोड़ी सी ट्रे पर स्टिक हो रही हैं तो हम इनको अलग कर लेंगे। अब मैं इनको स्टोर करने के लिए जिपलॉक बैग यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी फ्रीज़र सेफ प्लास्टिक कंटेनर या ग्लास कंटेनर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जिपलॉक बैग बहुत ही easy to use है। वो फ्रीज़र में आप कहीं पर भी उनको सेट कर सकते हैं, तो इसलिए यहाँ पर मैं जिपलॉक बैग यूज़ कर रही हूँ। तो मैं जो स्लाइस की हुई स्ट्रॉबेरीज है वो एक बैग में डाल लूँगी और जो चॉप की हुई हैं उनको मैं दूसरे बैग में डाल लूँगी। अब हमें ध्यान ये रखना है कि हम जब जिपलॉक बैग को बंद करें तो उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा एयर निकल जाए, वो हमें कोशिश करनी है। तो हम इनको अच्छे से बंद कर देंगे और अब हम इनको वापस फ्रीज़र में डाल देंगे। आप इस तरह इनको 8 से 10 महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं।
तो आप भी इस तरीके से स्ट्रॉबेरीज को इजीली स्टोर कर पाएंगे। और आपको मेरी टिप कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। तो जल्दी ही मिलते हैं एक और नई easy और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you and take care.